हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर धनंजय चौहान, dermatologist, cosmetologist और hair transplant surgeon, clear skin and HairMD Pune. अब जो हमारे hair structure और hair growth cycle के बारे में हम लोगों ने चर्चा की, अब समझते हैं कि इसका हेयर लॉस और बाल्डिंग के साथ क्या कनेक्शन है, क्या साइकिल मालूम करके क्या फायदा है। किसी भी Healthy इन्सान में anagen और telogen फेज के बालों का ratio usually same रहता है, फिक्स रहता है। यानी अभी बताया वैसे 87%, 2 to 3%, 10%, लगभग 87% हेयर anagen फेज में रहते हैं और 10%, अ, बाल telogen फेज में रहते हैं। हर रोज हमारे कुछ बाल झड़ते हैं और उतने ही नए बाल वापिस आते हैं, ग्रो होते हैं और वो ग्रो होने लगते हैं। इसलिए हेयर फॉल और हेयर ग्रोथ के बीच का balance maintain रहता है, जितने झड़े उतने तैयार हो। यह डेली शेडिंग नॉर्मल फिनोमिना है और नॉर्मल hair growth cycle का ही एक हिस्सा है। जिसके सिर पे घने बाल है या किसी भी Healthy इंसान में दिन में 100, 100, 150 बाल झड़ना नॉर्मल है, जो हमें नहाते वक्त या कंघी करते वक्त, सिर पोंछते वक्त या बेड पर कुछ झड़े हुए बाल दिखते हैं तो घबराना नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम कब आता है? प्रॉब्लम तब आता है जब ये anagen और telogen हेयर का जो ratio है ये सडनली चेंज होता है। majority growing बालों से जब majority growing फेज के बहुत सारे बाल telogen फेज में prematurely ही जाते हैं, अपना 6 साल का 8 साल का कार्यकाल पूरी करने के पहले ही जाते हैं या वक्त से पहले चले जाते हैं और anagen फेज में ज्यादा बाल रहते ही नहीं। और तो और anagen फेज अचानक छोटी होने लगती है, 6-8 साल की जगह 6-8 महीने की होती है। इसलिए anagen फेज में कम बाल बढ़ते हैं और telogen फेज में, resting phase में या, अ, शेडिंग फेज में ज्यादा गिरने लगते हैं। इस imbalance के कारण हम हेयर लोस्स फेस करने लगते हैं। आजकल कॉमनली हम ज्यादातर दो तरह के हेयर लॉस हमारे प्रैक्टिस में देख रहे हैं, एक androgenetic alopecia और जिसे pattern एलोपेशिया, और दूसरा है telogen effluvium. 80 से 90% पेशेंट में यही दो टाइप के hair loss day to day practice में हमें कॉमनली दिखाई दे रहे हैं। पर एक्चुअली क्या होता है ये androgenetic alopecia या क्या होता है ये telogen effluvium में, और इनमें क्या फर्क है? इन दोनों में तो हेयर लॉस ही तो होता है, then what is difference between androgenetic alopecia and telogen effluvium?
आइए इन दोनों को ध्यान से समझते हैं। पहले androgenetic alopecia या जिसे हम मेल या फीमेल pattern baldness कहते हैं, इसमें आपके बाल इवेंचुअली थिंड आउट हो जाते हैं और आपके anagen हेयर का मिनिचराइजेशन हो जाता है और वो telogen फेज में वक्त से पहले चले जाते हैं, prematurely चले जाते हैं। anagen हेयर का कम होके telogen हेयर में बदलना एक सडन प्रोसेस नहीं, एक रात में चेंज हो गया ऐसे नहीं होता, बल्कि एक स्लो इवेंचुअल प्रोसेस है जिसको कई महीने, कई सारे साल लग जाते हैं anagen से इसमें कन्वर्जन होना। baldness में या pattern baldness हेयर लॉस में ये धीरे-धीरे सालों चलने वाली प्रोसेस है, anagen टू telogen या थिनिंग होना। यह telogen effluvium से अपोजिट है। telogen effluvium में बालों का anagen से telogen में कन्वर्जन बहुत जल्दी हो जाता है, कुछ दिनों में, कुछ महीनों में कन्वर्जन हो जाता है, फास्ट या सडन कन्वर्जन होता है। लेकिन androgenetic alopecia के दौरान बाल कमजोर बनने लगते हैं और हेयर फॉलिकल मिनिएचराइज, शॉर्टन या छोटे होने लगते हैं। थिक का थिन होता है, थिन से विलस, विलस से बेबी, बेबी हेयर से नो हेयर, स्लिक baldness या गंजापन। धीरे धीरे हेयर फॉलिकल ही मर जाते हैं। यह प्रीमैच्योर वक्त से पहले मिनिचराइजेशन या shortening of hair dihydrotestosterone hormone के इफेक्ट के कारण हो जाता है। और ये baldness फास्ट होने के और कई सारा कारण रहते हैं, सिर्फ ये हार्मोन ही नहीं, जेनेटिक ही नहीं है, जिसकी वजह से कम उम्र में गंजापन या pattern baldness होने के चांसेस बढ़ते हैं। जेनेटिक हार्मोनल है, लेकिन ये बाकी के कारण यानी stress, pollution, lack of exercise, lack of proper sleep, fat dieting है, न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी जैसे कारण नॉर्मल या स्ट्रॉन्ग हेयर को भी डीएचटी हार्मोन के इफेक्ट से ससेप्टेबल या प्रोन करते हैं। डीएचटी इफेक्ट इसमें इमीडिएट दिखने लगता है ये वीक बालों में। और telogen effluvium जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, telogen effluvium तब होता है जब आपके बाल anagen टू telogen में सडनली telogen सडनली ग्रोथ से शेडिंग फेज में जाते हैं, अचानक एक साथ बदल चलते हैं और रूटीन से बहुत ज्यादा हेयर झड़ने लगते हैं। यह सडन बदलाव के कई सा, सारे कारण हैं, जैसे कि किसी भी तरह की बीमारी।
कोई भी सीवियर आप बीमार पड़ गए तो भी होता है, physical, mental, economical, social stress, lack of sleep और प्रॉपर Healthy डाइट नहीं, अनहेल्दी लाइफस्टाइल आप अभी सब लोगों की बढ़ गई है, न्यूट्रिशनल डिफिशियंसीज है, लैक ऑफ एक्सरसाइज, लाइफ में किसी भी तरह का सडन बदलाव, एनवायरमेंटल रहेगा या ठिकान का रहेगा, आपका कोई ऑपरेशन, प्रेगनेंसी या डिलीवरी के बाद, ऐसे बहुत सारे रीजंस है। इस ट्रांजिशन को कुछ हफ्ते या महीने लगते हैं। मेरे सा, कई सारे पेशेंट मुझे बताते हैं कि उन्हें कुछ दो तीन महीनों से बहुत सडन और एक्सेस हेयर लॉस हो रहा है। इसी को हम telogen effluvium कहते हैं। अगर ये हेयर लॉस होने का कारण कंटिन्यूअस रहता है, यानी वो वैसे ही कारण स्ट्रेस रहता है, तो वो लॉन्ग टर्म के लिए टीलोजन में चला जाता है और बहुत सारे बाल लॉन्ग टर्म झड़ते हैं।